हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार Maths Vatika में। दोस्तों मैं हूं रुपेश यादव और इस वीडियो में हम लोग reasoning के पंद्रह वैसे क्वेश्चन को देखेंगे जो Competitive Exams में सबसे ज़्यादा रिपीट करते हैं। इससे पहले भी हमने इस सीरीज़ के वीडियोस को अपलोड किया है, जिसके प्लेलिस्ट का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके अलावा प्ले स्टोर से Maths Vatika एप्लीकेशन को डाउनलोड करके आप हमारे साथ पेड बैच में भी जुड़ सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज की क्लास को। देखिएगा, पहला क्वेश्चन आपके सामने है जो कि सिलॉक्स टॉपिक से है। सिलॉक्स के क्वेश्चन में कुछ कथन और कुछ निष्कर्ष दिए जाते हैं। आपको दिए गए कथन के अनुसार यह तय करना होता है कि कौन सा निष्कर्ष सही है। इस टॉपिक के क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए जो मेथड हम लोग यूज करते हैं वह है आपका वेन डायग्राम मेथड। और वेन डायग्राम मेथड क्या कहता है कि जो भी कथन दिया गया है उसके आधार पे आप बना लीजिए वेन डायग्राम, और फिर उस वेन डायग्राम के आधार पे अगर आप निष्कर्ष निकालते हैं तो जो निष्कर्ष निकलेगा वह बिल्कुल सही निकलेगा। निष्कर्ष वह होता है जो निश्चित सत्य होता है। तो आइए हम लोग वेन डायग्राम ड्रॉ करते हैं। यहाँ पे देखिए क्या बोला है, कुछ बिल्लियां कुत्ते हैं। तो कुछ वाला का वेन डायग्राम हम लोग इस तरीके से बनाते हैं, ठीक है। कुछ बिल्लियां कुत्ते हैं। अब एक जो पार्ट हो गया वह आपका किसका हो गया, बिल्ली का, और एक जो पार्ट है वह आपका हो गया कुत्ता का। कुछ बिल्लियां कुत्ते हैं, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं हम लोग आगे। अब आगे क्या बोला है, अगला है कोई कुत्ता मछली नहीं है। अब ध्यान से इसको समझिएगा, जो नेगेटिव वाला होता है उसका वेन डायग्राम कैसे बनाते हैं। कोई कुत्ता मछली नहीं है, तो कुत्ता का पार्ट कौन सा है देख लीजिए, यही पार्ट कुत्ता का है, और कुत्ता का कोई भी पार्ट मछली नहीं है, तो कुत्ता के सभी भाग को हम करेंगे रेखांकित, ठीक है। पूरे भाग को हम क्या करेंगे, रेखांकित, और रेखांकित भाग के विषय में अलग से लिखेंगे कि जो रेखांकित भाग है ना वह आपका मछली नहीं है। नेगेटिव वाले का हमेशा इसी तरीके से आप वेन डायग्राम बनाइएगा। नेगेटिव कौन है यहाँ पे, नेगेटिव है जिसको भी हमने रेखांकित किया है, और जिसको भी हमने रेखांकित किया है वह भाग क्या नहीं है, वह भाग आपका मछली नहीं है। तो यह वेन डायग्राम आपका बनके तैयार हो गया, यहाँ जो कथन दिया गया है उसका। अब इसके अनुसार हम लोग निष्कर्ष निकालेंगे। तो पहला निष्कर्ष देखिए क्या है, कुछ कुत्ते बिल्ली हैं। तो देखिए कुत्ता और बिल्ली कॉमन है, हाँ सर कुत्ता और बिल्ली कॉमन है, यानी कि पहला निष्कर्ष जो है वह बिल्कुल सही है, कुछ कुत्ता जो है वह बिल्ली है। दूसरा, कुछ बिल्ली मछली नहीं है, नहीं है कौन होगा, जो भाग रेखांकित होगा। यहाँ क्या बोला है, कुछ बिल्ली मछली नहीं है, तो हम देखें कि बिल्ली का कुछ भाग रेखांकित है, हाँ सर बिल्ली का कुछ भाग तो रेखांकित है, और जो भी भाग रेखांकित है वह मछली नहीं है, तो बिल्ली का कुछ भाग रेखांकित है, यानी कुछ बिल्ली मछली नहीं है, यह बात भी बिल्कुल सही है। यानी इस क्वेश्चन का हमारा आंसर क्या होगा, निष्कर्ष एक और दो दोनों अनुसरण करता है, दोनों उपयुक्त है, यानी विकल्प सी इस क्वेश्चन का आपका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते अगले क्वेश्चन में। इस पूरे टॉपिक को बहुत अच्छी तरह से हम पढ़ा रखे हैं, सिलॉक्स टॉपिक को बहुत अच्छी तरह से पढ़ा रखे हैं, आप जाके वीडियो देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका क्लॉक से, ध्यान से समझिएगा, यह भी आपका मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है। बोला है एक घड़ी में दो बजे और तीन बजे के बीच जब मिनट की सुई और घंटे की सुई के बीच में 60 डिग्री का कोण बनता है उस समय समय क्या होगा। ध्यान से समझिएगा, इस क्वेश्चन में ना एंगल दे रखा है कि 60 डिग्री का कोण बनता है, ठीक है। हमें क्या बताना है कि वह समय बताना है, और वह समय जो है वह बताना है दो और तीन के बीच। यानी क्वेश्चन यह हो गया, यहाँ पे देखिएगा शॉर्ट फॉर्म में क्वेश्चन लिखते हैं। क्वेश्चन यह हो गया हमारा कि दो और तीन के बीच, ए एम पी एम से कोई फर्क नहीं पड़ता एंगल में, दो और तीन के बीच किस समय 60 डिग्री का कोण बनेगा, यही हमें इस क्वेश्चन में बताना है। ध्यान से समझिएगा, आज के बाद इस तरह का कोई भी क्वेश्चन होगा आपको बनाने में बिल्कुल दिक्कत नहीं होगी। एंगल निकालने के लिए आप फॉर्मूला यूज करते हैं, जब समय दिया जाता है तो एंगल निकालने के लिए हम लोग फॉर्मूला क्या यूज करते हैं, सिक्सटी एच माइनस ग्यारह एम बट्टा दो, जब हमें एंगल निकालना होता है। लेकिन इस क्वेश्चन में क्या है, एंगल तो दे रखा है, हमें समय बताना है। समय निकालने के लिए देखिए फॉर्मूला जो यूज करते हैं, ध्यान से देखिएगा, दो बट्टा ग्यारह into A one plus minus A two, बस इतना छोटा सा फॉर्मूला है, बस आपको इसको याद रखना है। इसी से हम लोग समय निकालेंगे कि किस समय 60 डिग्री का कोण बनेगा। फॉर्मूला क्या है आपका, दो बट्टा ग्यारह into A one plus minus A two. अब देखिएगा यहाँ पे क्या करना है आपको, दो बट्टा ग्यारह तो कांस्टेंट है, ए टू के स्थान पर जो एंगल देगा उसी को रखना है। जैसे यहाँ पे हमें 60 डिग्री का कोण बनाना है तो ए टू के स्थान पर हम लोग 60 डिग्री लेंगे, और प्लस माइनस इसलिए हम लोग देते हैं क्योंकि दो और तीन के बीच ऐसी पॉसिबिलिटी है कि दो बार ऐसा समय आ जाए जब 60 डिग्री का कोण बने। तीन और चार के बीच ऐसा दो बार पॉसिबिलिटी हो सकता है जब 60 डिग्री का कोण बने, क्योंकि कोई भी जो पर्टिकुलर समय होता है यानी कि एक घंटे में ना कोई भी कोण दो बार बनता है, जनरली दो बार बनता है, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे जो है आपका एक आंसर प्लस करके निकलेगा और दूसरा आंसर माइनस करके। तो आइए सोल्व करते हैं। ए टू का वैल्यू हमने बता दिया, अब ए वन क्या होगा, तो ए वन जो होगा वह तीस गुने जो छोटा वाला समय होगा, यानी दो और तीन में से छोटा वाला समय कौन है, दो, तो दो गुने तीस ए वन का वैल्यू यही होगा। अगर तीन और चार बोलता तो तीन गुने तीस ए वन का मान होता, चार और पाँच के बीच बोला जाए तो चार गुने तीस वही ए वन का मान होगा। तो दो बट्टा ग्यारह को अपने स्थान पर आप रहने दीजिए, इंटू आगे देख लीजिए ए वन का वैल्यू दो गुने तीस कितना हो जाएगा, साठ हो जाएगा। आगे plus minus A two, A two का भी मान कितना है, ए टू का भी मान आपका यहाँ पे साठ है। ए वन के स्थान पर क्या रखना है आपको, स्मॉलर नंबर गुने तीस, स्मॉलर टाइम गुने तीस। जैसे सात और आठ के बीच बोला जाता तो स्मॉलर स्मॉलर टाइम तो सात हो जाएगा, तो सात गुने तीस लिखेंगे। चलिए अब इसको सोल्व करिए। अब सोल्व करने वक्त दो तरीके से सोल्व करना है, एक बार प्लस लेकर के और एक बार माइनस लेकर के। तो अगर हम यहाँ प्लस लेकर के सोल्व करेंगे तो क्या वैल्यू होगा, दो बट्टा ग्यारह इंटू, ध्यान से समझिएगा आप, साठ प्लस साठ, एक आंसर तो हमारा यहाँ से आएगा, ठीक है, और दूसरा आंसर हमारा यहाँ से आएगा, दो बट्टा ग्यारह इंटू साठ माइनस साठ, एक बार माइनस लेकर के और एक बार प्लस लेकर के सोल्व करेंगे, ठीक है।
अब देखिए यहाँ पे 60 माइनस साठ क्या होगा, जीरो, जीरो गुने दो बट्टा ग्यारह, मतलब इस पार्ट को हमें सोल्व करने की आवश्यकता नहीं है। 60 माइनस साठ जीरो, दो बट्टा ग्यारह में जीरो से गुना करेंगे जीरो आ गया, जीरो आ गया, वहां पे हमें तो कुछ करना ही नहीं है, ठीक है। अगर कोई और वैल्यू होता तो फिर दो टाइम ऐसा पॉसिबल हो जाता। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, इसी को सोल्व करते हैं। इसको सोल्व करेंगे तो अब क्या हो जाएगा आपका, 60 और 60 120, 120 गुना दो दो सौ चालीस, दो सौ चालीस बट्टा ग्यारह, दो सौ चालीस बट्टा ग्यारह को हम लिख सकते हैं पूर्णांक के फॉर्म में लिखिए, ग्यारह दूना बाईस, दो बचेगा, यहाँ पे बीस ग्यारह एकम ग्यारह, नौ बचा, यानी इक्कीस पूर्णांक नौ बट्टा ग्यारह। अब जो यह इक्कीस पूर्णांक नौ बट्टा ग्यारह आया है वह क्या आया है, यह आया है मिनट। यह क्या आया है आपका मिनट, यानी कि इतना मिनट के बाद, यह क्या आया है आपका, इतना मिनट के बाद जो कोण है वह बनेगा, यानी साठ डिग्री का कोण बनेगा। किस समय से, तो जाहिर सी बात है स्टार्टिंग समय, क्योंकि इस समय के 21 मिनट बाद हम लोग जाएंगे तो फिर तीन और चार से बीच चल, तीन और चार के बीच चले जाएंगे। तो दो बजे के इतना मिनट बाद, यानी कि दो बजकर जो छोटा वाला समय है उसी को इसके आगे लगा दीजिए ना, दो बजकर इक्कीस पूर्णांक नौ बट्टा ग्यारह बजे, दो बजकर, दो बजकर क्या हो जाएगा आपका, दो बजकर इक्कीस पूर्णांक नौ बट्टा ग्यारह बजे साठ डिग्री का कोण बनेगा दो और तीन के बीच, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। अब देखते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, उपयुक्त आकृति का जल प्रतिबिंब क्या होगा। हमें यहाँ पे जल प्रतिबिंब खोजना है। जल में क्या होता है, किसी भी चीज का जो प्रतिबिंब बनता है, जैसे मान लीजिए कोई भी लेटर लिए यहाँ पे पी, तो इसका जो प्रतिबिंब बनेगा ना वो अपने स्थान पर, यानी राइट टू लेफ्ट या कन्वर्ट नहीं करता है, जिस स्थान पर है उसी स्थान पर ऊपर से नीचे, ऊपर से क्या होगा नीचे। देखिए अभी जो इसका उभरा हुआ भाग है, कर्वाकार भाग है, वह किस तरफ है, दाहिने तरफ है, तो यह दाहिने तरफ ही रहेगा, बस कहाँ आ जाएगा, बस यह आपका नीचे आ जाएगा। यह जो उभरा हुआ भाग है दाहिने तरफ है तो दाहिने तरफ ही रहेगा, लाइन के दाहिने तरफ है तो दाहिने तरफ ही रहेगा, सिर्फ कहाँ जाएगा, नीचे। उसी तरीके से अगर आर की बात की जाए तो देखिए क्या होगा, इस तरीके से होगा, यह जो भाग है वह नीचे आ जाएगा और यह भाग ऊपर चला जाएगा, लेकिन लाइन के दाहिने तरफ अगर यह भाग है तो दाहिने तरफ ही रहेगा। तो हमें यहाँ जो लेटर दिया गया है उसका चुनना है, तो पहले लेटर का ही हम कर लेते हैं। देखिए पहले लेटर को ही केवल बदलते हैं, इस तरीके से हम कर सकते हैं। देखिए ऐसा ही तो होगा, अपने स्थान पर यह जो भाग है किस तरफ है, इस लाइन के, इस लाइन के बाएं तरफ है, तो यह लाइन के बाएं तरफ ही रहेगा, लेकिन कहाँ रहेगा, नीचे। तो ऐसा केवल एक ऑप्शन में है, तो विकल्प ए जो है वह आपका इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। और भी कई तरीका है पकड़ने का, यहाँ पे देख लीजिए ए, ए बिल्कुल यहाँ पे सेम रखा है इस ऑप्शन में, इस ऑप्शन में, तो विकल्प बी तो हमारा कभी आंसर हो ही नहीं सकता, विकल्प बी और सी, सॉरी बी और डी आंसर नहीं हो सकता है, क्योंकि ए बिल्कुल सीधा है। जब हम लोग इसमें जल प्रतिबिंब में देखेंगे तो ए तो उल्टा हो जाएगा ना अपने स्थान पे। और देख लीजिए यहाँ पे उसी तरीके से पकड़िए, यहाँ कहाँ से शुरू किया है, जेड से शुरू किया है, तो अपने स्थान पर देखिए पहले नौ ही होगा, अगर जल प्रतिबिंब इसका बनाएंगे तो पहले नौ ही होगा, यहाँ शुरुआत जेड से किया है तो इस वजह से गलत। तो ऑप्शन एलिमिनेट करके भी आप अपना आंसर निकाल सकते हैं, या अगर आपको तरीका पता है कि जल प्रतिबिंब बनता कैसे है तो डायरेक्ट भी आप अपने क्वेश्चन का आंसर निकाल सकते हैं। ठीक है, जल में क्या होता है, अपने ही स्थान पर ऊपर से नीचे, और मिरर में क्या होता है, दर्पण में क्या होता है, राइट टू लेफ्ट। गौर से देखिएगा, अगर मिरर में देखते तो जेड से शुरुआत होता, ठीक है, शुरुआत कहाँ से होता है, जेड से शुरुआत होता, मिरर में राइट वाला लेफ्ट में आ जाता है और लेफ्ट वाला राइट में, लेकिन जल में अपने ही स्थान पर उलट जाता है। यहाँ देखिए, यदि कंपास पर पूरब उत्तर पूरब हो जाता है तो पश्चिम क्या बन जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से समझिएगा। डायरेक्शन चेंज का यह क्वेश्चन है। हमें पता है कि कुल मिला के ना हमारे पास जो है स्टैंडर्ड डायरेक्शन चार है, पूरब, ठीक है, इसके अलावा पश्चिम, और ऊपर वाला जो दिशा है वह है आपका उत्तर, और नीचे वाला जो दिशा है वह है आपका दक्षिण। इसके अलावा उत्तर और पूरब के बीच का जो दिशा है वह है आपका उत्तर पूरब, दक्षिण और पश्चिम के बीच का जो दिशा है वह है आपका दक्षिण पश्चिम। उसी तरीके से दक्षिण और पूरब के बीच का दिशा है दक्षिण पूरब, और पश्चिम और उत्तर के बीच का दिशा दिशा क्या कहलाता है, उत्तर पश्चिम कहलाता है। जनरली हम लोग जो है ना, जो भी आपका सब डायरेक्शन होता है, जैसे चार तो मेन डायरेक्शन हो गया, पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिण, पूरब हमेशा दाहिने तरफ, पश्चिम बाएं तरफ, उत्तर ऊपर में, दक्षिण नीचे में। इसके अलावा जो सब डायरेक्शन है जैसे उत्तर पूरब उत्तर पश्चिम, उसमें हमेशा हम लोग उत्तर और दक्षिण का उच्चारण पहले करते हैं, है ना। जैसे पूरब और उत्तर के बीच तो उत्तर पूरब, पूर्वोत्तर भी कभी कभी बोला जाता है, लेकिन जनरली उत्तर पूरब बोलते हैं। दक्षिण और पश्चिम के बीच दक्षिण पश्चिम बोलते हैं, दक्षिण और पूरब के बीच दक्षिण पूरब, यानी उत्तर और दक्षिण में से कोई आ गया तो उसका उच्चारण हम लोग पहले करेंगे। उत्तर और पश्चिम, उत्तर और पश्चिम के बीच का दिशा उत्तर पश्चिम। अब क्वेश्चन यहाँ पे क्या है देखिए, ध्यान से समझिएगा। बोला है पूरब जो है उत्तर पूरब बन जाता है, तो अगर इसमें हम एक दिशा को बदलेंगे ना तो सभी दिशा चेंज हो जाएगा, और एक दिशा को जितने एंगल पर बदलेंगे सभी दिशा उतने ही एंगल पर बदलेगा। तो पूरब को उत्तर पूरब बनाइए, देखिए पूरब यहाँ पे है, इसको उत्तर पूरब बनाना है। यहाँ से यहाँ तक 90 डिग्री होता है, देखिए यहाँ से यहाँ तक 90 डिग्री, और यह कितना डिग्री, 45 डिग्री। यानी पूरब को उत्तर पूरब बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें इस तरीके से रोटेट करना पड़ेगा। तो यह जो रोटेशन है यह क्या है, एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन है, इस तरह का रोटेशन है। और ऐसा जो रोटेशन होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, क्लॉकवाइज रोटेशन, घड़ी के दिशा में या घड़ी के विपरीत दिशा में। तो यहाँ रोटेशन किस तरीके से हुआ है, घड़ी के विपरीत दिशा में हुआ है। सर्कुलर रोटेशन दो ही तरीके का है, बहुत यूज है इसका, एक तो क्लॉकवाइज, एक एंटी क्लॉकवाइज। यहाँ एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन हुआ है, कितना डिग्री का, 45 डिग्री का। तो जो भी दिशा है ना, सभी दिशा एंटी क्लॉकवाइज में 45 डिग्री चेंज हो जाएगा। तो हमें बताना है पश्चिम क्या बन जाएगा, तो पश्चिम को भी, पश्चिम को भी एंटी क्लॉकवाइज में 45 डिग्री चेंज करिए, क्योंकि पश्चिम भी एंटी क्लॉकवाइज में 45 डिग्री चेंज होगा तो क्या बन जाएगा आपका, दक्षिण पश्चिम बन जाएगा। तो आंसर हमारा इस क्वेश्चन का क्या होगा, विकल्प बी हो जाएगा। ठीक है, क्या होगा आंसर हमारा, विकल्प बी हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में।
अगले क्वेश्चन में आइए, यहाँ पे देखिए यह भी मोस्ट रिपीटेड आपका क्वेश्चन है। बोला है कि एक साल में कौन से दो महीने महीने में एक ही कैलेंडर होगा, यानी कौन से दो महीनों का कैलेंडर सेम होगा। आप पूरा बारह महीने का कैलेंडर यूज करते हैं, अगर आप गौर से देखिएगा तो बहुत सारे ऐसे महीने हैं जिसका कैलेंडर बिल्कुल सेम होता है। वह महीना कौन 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 है और कैसे पता चलेगा, तो देखिए उसके लिए एक तरीका है, सभी मंथ का कोड है जिसको आपको ध्यान रखना पड़ेगा, इसकी बहुत आवश्यकता पड़ेगी। दो पाँच पाँच एक तीन छः, पहले भी हम कई दफ़ा इस चीज़ को बता चुके हैं। और इसके अलावा है आपका एक चार सात दो पाँच सात, इसको आप दो पार्ट में याद रख सकते हैं इस तरीके से, दो पाँच पाँच एक तीन छः एक चार सात और दो पाँच सात। ओके, अब यहाँ पे दो पाँच पाँच का मतलब क्या है, सभी महीना है, जनवरी हो गया, फरवरी हो गया, मार्च हो गया, अप्रैल है, मई है, जून है। इसके अलावा देख लीजिए यह आपका जुलाई हो गया, अगस्त है, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर। बहुत अच्छी तरीके से ना कोडिंग के माध्यम से हम इसको याद भी कराए हैं, जहाँ पे हमने कैलेंडर आपको पढ़ाया होगा। जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। आप सीधे सीधे याद भी कर सकते हैं इसको, दो पाँच पाँच एक तीन छः एक चार सात दो पाँच सात। अब इसके मदद से देखिए, इसके मदद से यह होता है आपका नॉर्मल ईयर में। एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, यह नॉर्मल ईयर का कोड है, लेकिन अगर लीप ईयर हो जाए तो लीप ईयर के केस में ना दो जगह चेंज होता है। जनवरी का कोड दो के बजाय हो जाएगा एक और फरवरी का कोड पाँच के बजाय क्या हो जाएगा चार। बाकी सभी महीनों का कोड जो है वह सेम रहेगा। लीप ईयर के केस में सिर्फ जनवरी और फरवरी का मंथ कोड एक घट जाता है, बाकी सभी महीनों का मंथ कोड सेम रहता है। मार्च का पाँच, अप्रैल का एक, मई का तीन, हर केस में रहेगा। लीप ईयर कहने का मतलब दो हज़ार बीस एक लीप वर्ष है, जिसका जिसमें चार के भाग लग जाए, जिस वर्ष में चार का भाग लग जाए वह लीप वर्ष होता है। लीप वर्ष का मतलब तीन सौ छियासठ दिन, उस साल आने वाला फरवरी उनतीस दिनों का, यही तो लीप वर्ष का कॉन्सेप्ट है। तो नॉर्मल ईयर का यह कोड है। लीप ईयर के केस में क्या होगा, जनवरी और फरवरी का मंथ कोड एक घट जाएगा। यहाँ पे देख लीजिए, चर्चा नहीं किया है कि कौन सा महीना, अच्छा वर्ष कौन सा है। चलिए बढ़ते हैं आगे। अब हमें बताना है कि कौन से दो महीनों में एक ही कैलेंडर होगा, यानी दो, वैसा कौन सा दो महीना है जिसका कैलेंडर सेम होगा। तो कैलेंडर सेम देख लीजिए, उन्हीं मंथ का होगा, उन्हीं महीनों का होगा जिसका कोड मैच कर जाए। तो देखिए जनवरी के साथ किस महीने का कोड मैच किया है, दो, और किसका कोड है, अक्टूबर का, यानी जनवरी का और अक्टूबर का कैलेंडर सेम हो जाएगा। आप निकाल के जरूर चेक करिएगा। एक नॉर्मल ईयर में जनवरी का और अक्टूबर का कैलेंडर आपको सेम मिलेगा, यानी जनवरी के एक जनवरी को जो भी दिन होगा, एक अक्टूबर को वही दिन होगा। उसी तरह से पाँच अक्टूबर को जो दिन होगा, पाँच जनवरी को भी वही दिन होगा। मैच करा के जरूर देखिएगा। लेकिन लीप ईयर के केस में, लीप ईयर के केस में जनवरी का कोड एक होता है, तो लीप ईयर के केस में जनवरी, अप्रैल और जुलाई का कोड आपका क्या होगा, सेम हो जाएगा। उसी तरीके से फरवरी का कोड पाँच, तो फरवरी का, मार्च का और नवंबर का, इन तीनों महीने का कैलेंडर आपका सेम हो जाएगा। अब ऐसा मत सोचिएगा कि फरवरी में अट्ठाईस दिन होता है, मार्च में इकतीस दिन होता है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। बाकी सभी दिन अगर अट्ठाईस दिन है तो अट्ठाईस दिन मैच करेगा, बाकी आ, बाकी तो आपका जैसे वैसे ही रहेगा। अब चलिए हमें यहाँ पे क्या बताना है, इसमें से चुनना है। तो अप्रैल और जुलाई, देखिए तो जरा सा, क्या अप्रैल और जुलाई का कैलेंडर सेम होगा? तो अप्रैल का कोड कितना है एक और जुलाई का कोड कितना है एक, मैच कर गया, मतलब अप्रैल और जुलाई का कैलेंडर आपका क्या होगा, सेम हो जाएगा। अक्टूबर दिसंबर, अक्टूबर और दिसंबर, देखिए अक्टूबर दिसंबर का कोड अलग अलग है, अक्टूबर और दिसंबर का कैलेंडर मैच नहीं करेगा। अप्रैल और नवंबर, अप्रैल का कोड एक है, नवंबर का कोड पाँच है, इसका यह दोनों कैलेंडर आपका सेम नहीं होगा। जून और अक्टूबर, जून का छः है, अक्टूबर का दो है। तो इसके बेसिस पर आप अपना आंसर बहुत ही आसानी से निकाल सकते हैं। दो पाँच पाँच, एक तीन छः, एक चार सात, दो पाँच सात, यह किसका कोड है? यह आपका मंथ का कोड है। एक चीज़ और आप ध्यान रखिएगा जिसकी आगे आवश्यकता पड़ेगी, डे का कोड। डे शुरू कहाँ से होता है? शुक्रवार से शुरू होता है। शुक्रवार का कोड जीरो और इसी तरीके से बढ़ते हुए चले जाइए। शनिवार का कोड क्या होता है? एक होता है। रविवार का कोड आपका क्या होता है? दो होता है। इस तरह से अगर हम बढ़ते हुए जाते हैं तो आगे देख लीजिए, बुधवार का कोड कितना हो जाएगा? पाँच हो जाएगा। और गुरुवार यानी कि थर्सडे का कोड आपका हो जाएगा छः। कुल मिला के सात दिन होता है। शुक्रवार से आपका क्या होता है? कोड शुरू हो जाएगा। शुक्रवार का कोड जीरो, शनिवार का एक, रविवार का दो, उसी तरह से बुधवार का पाँच और गुरुवार का कितना? छः हो जाएगा। अगले क्वेश्चन में बढ़ते हैं। यहाँ देखिए क्वेश्चन क्या है, बोला है दो प-, दो अप्रैल 2008 को कौन सा दिन था। डायरेक्ट इस क्वेश्चन का हमें आंसर निकालना है, कोई भी पहले रेफरेंस नहीं दे रखा है। कैसे करेंगे हम लोग, गौर से देखिएगा। यहाँ हम लोग कोड का उपयोग करेंगे। सबसे पहले तारीख लिखिए, दो तारीख हो गया। अप्रैल महीने का कोड क्या होता है? अप्रैल का कोड अभी जस्ट देखे हैं एक, दो पाँच पाँच, एक तीन छः। अप्रैल का कोड कितना? एक। तो सबसे पहले तारीख लिखना है, उसके बाद महीने का कोड, साल का अंतिम दो अंक, तो 2008 का अंतिम दो अंक कितना? आठ, जीरो आठ। और अंतिम दो अंक में देखिए चार का भाग कितना बार जाएगा? दो बार, इसको भी जरूर लिखिएगा। और एक चीज और देखिएगा कि अगर सदी 2000 हो तो अलग से छः जरूर ऐड करिएगा। जब शताब्दी 2000 शताब्दी हो तो अलग से 6 ऐड करना है, जैसे 2006, 2005, 2099 तक में अलग से 6 ऐड करना है। यह शताब्दी का कोड होता है। 1900 का केस रहे, जनरली 1900 और 2000 का ही केस आता है। 1900 का केस रहे, 1901, 1902, 1900, उन्नीस सौ अंठानवे, इन सब जगह पे आपको कोई अलग से कोड यूज नहीं करना है। लेकिन 2000 के केस में आपको क्या करना है, अलग से 6 ऐड करना है। फिर से देखिएगा क्या लिखे हैं, सबसे पहले तारीख, फिर महीने का कोड, साल का अंतिम दो अंक, अंतिम दो अंक में चार का भाग कितना बार, और लास्ट में जो शताब्दी का कोड है उसको ऐड किए। सब वैल्यू को जोड़िए, दो एक तीन, तीन आठ ग्यारह, दो तेरह और छः बीस। बीस का मतलब देख लीजिए यहाँ पे कुछ गलत हो गया, दो एक तीन, तीन और आठ ग्यारह, दो तेरह और छः उन्नीस, उन्नीस आया। अब जब भी वैल्यू आपका सात से बड़ा आ जाए तो आप इसमें सात से भाग कर लीजिए, क्योंकि कैलेंडर में सात का नियम लागू होता है। सात का नियम इसलिए लागू होता है क्योंकि प्रत्येक सात दिन के बाद वापस वही दिन लौट के आ जाता है। सात से भाग करिए, सात दूना चौदह, शेष कितना आया पाँच, हमेशा शेष लिखिएगा। और पाँच का मतलब कौन सा दिन होगा, देख लीजिए यहाँ पे जीरो शुक्रवार, एक शनिवार, है ना, एक से ही शुरू करिए, शनिवार, रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार। पाँच का मतलब कौन सा दिन होगा, पाँच का मतलब हो जाएगा बुधवार हो जाएगा। अगर छः आता यहाँ पे, वैल्यू फाइनली छः आता, छः का मतलब शुक्रवार, छः का मतलब क्या हो जाता, गुरुवार हो जाता। पाँच का मतलब बुधवार, छः का मतलब बुधवार। एक आता, एक का मतलब शनिवार, दो का मतलब रविवार, ठीक है।
चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। यहाँ पे देखिए उपरोक्त छवि में त्रिभुजों की संख्या बताना है। त्रिभुज हमें काउंट करना है इस आकृति में कितना। बेसिक फिगर आप देखिए कि कौन सा है। देखिए इस तरह का अगर बेसिक फिगर बना हो ना तो इसमें त्रिभुज काउंट करने का तरीका है कि जितने भी इसमें बॉक्स है, देखिए एक दो तीन चार, उसमें नंबरिंग करिए और जो सबसे बड़ा नंबर आए उसको डबल कर दीजिए। तो चार का डबल आठ, इसमें कितना त्रिभुज आठ। तो ऐसा जब भी बेसिक फिगर रहे तो इसमें त्रिभुज काउंट करने का तरीका है कि नंबरिंग करिए और नंबरिंग करने के बाद जो सबसे बड़ा नंबर आए उसको डबल कर लीजिए। और ऐसा अगर मिले कभी इस तरीके से देख लीजिए, इस यहाँ पे, यहाँ भी आपको नंबरिंग करना है और फिर इन नंबर्स को आपस में क्या करना है, जोड़ लेना है, एक दो तीन, एक और दो तीन, देख लीजिए एक यह वाला, एक यह वाला, एक बड़ा वाला तीन। अब आइए यहाँ पे देखते हैं, सबसे पहले दो बेसिक फिगर है इसमें, देख लीजिए एक तो आपका इससे इधर एक बेसिक फिगर, इसमें कैसे काउंट करेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः, छः आया, छः का डबल कितना बारह, पहले बेसिक फिगर में बारह। अब इस फिगर में देखिए एक दो और एक बड़ा वाला तीन, बारह प्लस कितना हो गया तीन। अब आगे देखिए, अब हम वैसे ट्रायंगल को देखेंगे जो इन दोनों जो इन दोनों बेसिक फिगर के मिलने से बना हो। देखिए ऐसे बेसिक फिगर को अब ऐसे अब फिगर हम लोग खोजेंगे इसमें से जो इन दोनों के मिलने से बना हो, वह क्या होगा, इसमें शुरू होगा और इसमें खत्म होगा। तो इस वाले को देखिए जरा सा, यह फिगर आपका, यह ट्रायंगल आपका कब बनता, जब यह दोनों बेसिक फिगर आपस में मिलता। उसी तरह से नीचे वाला कब बनता, जब यह दोनों बेसिक फिगर आपस में मिलता। तो एक्स्ट्रा यहाँ पे कितना हो गया दो, तो बारह प्लस तीन पंद्रह और दो सत्रह, विकल्प डी हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। पहले बेसिक फिगर में तो यहाँ पे बारह, यहाँ पे तीन, बारह तीन पंद्रह, उसके बाद दोनों बेसिक फिगर के मिलने से यह जो ट्रायंगल हम लोगों ने काउंट किया है एक ऊपर से और एक नीचे से, यह तभी बनता जब यह दोनों फिगर आपस में मिलेगा, दोनों बेसिक फिगर आपस में मिलेगा। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। नंबर नौ बोला है निम्नलिखित श्रृंखला का अगला पद क्या होगा। देखिए नंबर से या फिर लेटर से किसी भी चीज़ से पकड़ सकते हैं। पाँच प्लस दो सात, सात और चार ग्यारह, ग्यारह और छः सत्रह, सत्रह और आठ कितना हो जाएगा पच्चीस। पच्चीस वाला कौन सा ऑप्शन है, केवल अच्छा दो दो ऑप्शन है, पच्चीस के साथ वाई भी है एस भी है। चलिए आगे देखते हैं, अब लेटर को चेक करते हैं। लेटर को चेक करिए, I plus one J, J plus दो एल, आई दस पे और एल बारह पे ना, बारह और तीन पंद्रह, पंद्रह और चार उन्नीस, उन्नीसवा लेटर क्या हो जाएगा एस। देखिए पहले I, I plus one J, I now number पे, जे दस पे, दस और दो बारह, बारह और तीन पंद्रह, तो पंद्रह और चार उन्नीस, पच्चीस एस। हमारा आंसर इस क्वेश्चन का क्या होगा, विकल्प डी हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे क्या है, सल्फ्यूरिक अम्ल की प्रकृति अम्लीय है, यह आपका कथन है। अब इस कथन के हिसाब से हमें यह तय करना है कि जो निष्कर्ष दिया गया है उसमें से कौन सा निष्कर्ष सही है। क्या बोला है, सल्फ्यूरिक अम्ल की प्रकृति अम्लीय है, यह कथन है। निष्कर्ष वह होता है जो निश्चित सत्य। पहला देख लीजिए, सल्फ्यूरिक अम्ल का पीएच मूल्य सात दशमलव पाँच है, जिसका भी मूल्य सात से ज़्यादा होगा वह आपका क्षारीय होता है, ऐसा हम लोग को केमिस्ट्री में पढ़ना है। जिसका भी पीएच वैल्यू, जिस किसी विलयन का पीएच वैल्यू सात से ज़्यादा होगा वह क्या होगा, क्षारीय होगा। तो सल्फ्यूरिक अम्ल का पीएच मान सात दशमलव पाँच कैसे हो सकता है, क्योंकि यह तो इसका प्रकृति तो अम्लीय है। दूसरा देखिए क्या है, सल्फ्यूरिक अम्ल में कुछ फास्फोरस होते हैं, ऐसा इसमें बोला गया है, नहीं बोला गया है, तो यह भी आपका क्या होगा, यह भी आपका गलत होगा। तो हमारा आंसर क्या होगा, ना तो निष्कर्ष एक और ना ही निष्कर्ष दो, दोनों में से कोई अनुसरण करता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन देखिए, तर्क और अनुमान है, यानी एजप्शन है, ठीक है। निष्कर्ष वह होता है जो निश्चित सत्य होता है, लेकिन अनुमान वह होता है जो आंशिक सत्य होता है, ठीक है। अनुमान ऐसा होता है जो इसके अंदर अंतर्निहित हो। तर्क देखिए क्या है, शहर में गड्ढों के कारण बहुत से लोग समय पर हवाई अड्डा तक नहीं पहुंच पाते हैं। फिर से सुनिएगा, कथन क्या है, तर्क क्या है, शहर में गड्ढों के कारण बहुत सारे लोग समय पर हवाई अड्डे तक नहीं पहुंच पाते हैं। अब इसमें देख लीजिए इसका अनुमान क्या है, समय पर हवाई अड्डे तक पहुंचना आवश्यक नहीं है, यह बात तो गलत है। समय से नहीं पहुंच पा रहा है लेकिन पहुंचना आवश्यक नहीं है, ऐसा तो नहीं है बोला गया है कहीं। आगे, हवाई अड्डा के लिए कोई अन्य मार्ग नहीं है, अगर अन्य कोई मार्ग होता तो उस मार्ग से लोग जाता, फिर शहर से जाने की आवश्यकता नहीं होती। तो दोनों का दोनों क्या है, गलत है। न तो अनुमान एक और न ही अनुमान दो, दोनों में से कोई भी इसके अंदर अंतर्निहित नहीं है। आगे चलिए, अगला देखिए, अगला कथन और धारणा है, यानी स्टेटमेंट और एजप्शन, फिर से वही चीज है। कथन पर यह क्या है, स्थानीय पंचायत ने गांव की रक्षा के लिए रात को पहरेदार नियुक्त करने का फैसला लिया। स्थानीय पंचायत जो है वह गांव की रक्षा के लिए रात को पहरेदार नियुक्त करने का घोषणा किया है। अब इसके अंदर धारणा कौन सा अंतर्निहित है, रात में पहरेदार होने से सुरक्षा सुनिश्चित हो सकता है, बिल्कुल सही है, इसी वजह से जो है पहरेदार को नियुक्त किया गया है। यह लाइन जो है इसके अंदर अंतर्निहित है, ठीक है। आगे, इसके बाद गांव के लोग को चोरों की चिंता करने की आवश्यकता नहीं होगी, यह बात भी बिल्कुल सही है। यहाँ जो आपका पहरेदार की नियुक्ति किया गया है इसी कारण से तो किया गया है, तो एक और दो दोनों अंतर्निहित है। विकल्प डी जो है वो आपका इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। हमेशा आपको क्या देखना है कि इस यहाँ जो कथन बोला गया है उसी कथन के अंदर कौन सा अवधारणा धारणा जो है, अनुमान जो है वो आपका अंतर्निहित है। धारणा, अवधारणा, पूर्वधारणा सब एक ही चीज होता है। अगला देखिए, यह क्वेश्चन आपका ब्लड रिलेशन से है। बोला है वाई का भाई एक्स है, ठीक है। ब्लड रिलेशन के क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए हम लोग फैमिली ट्री बनाते हैं। फैमिली ट्री में आपको क्या ध्यान रखना होता है, जनरेशन का और जेंडर का। अगर जनरेशन की बात करें तो इस धरती पर जो पहले आया है उसको ऊपर लिखिएगा, जो बाद में आया है उसको नीचे लिखिएगा। और जेंडर की बात करें तो पुरुष को हमेशा आपको रखना है ट्रायंगल में और महिला को रखना है सर्किल में, ठीक है। और केवल जो विवाहित जोड़ा होगा उसके बीच में आपको प्लस साइन यूज करना है। अब आइए इस क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। पहला क्या है, वाई का भाई एक्स है, वाई का भाई एक्स है, ठीक है। वाई भाई नहीं है, वाई का भाई कौन है, एक्स, तो वाई और एक्स सा, साथ में रहेगा। और जेंडर किसका क्लियर है, एक्स का, क्योंकि एक्स भाई है, ठीक है। लड़का का भी भाई हो सकता है, लड़की का भी भाई होता है, तो एक्स भाई है तो एक्स का तो जेंडर क्लियर है कि एक एक्स पुरुष होगा। और देखिए भाई है, सेम जनरेशन का है, तो इसके साथ में आया।
आगे वाई की माँ भी है, वाई की माँ कौन है, भी है, तो माँ हमेशा कहाँ रहेगा, ऊपर, और माँ है मतलब महिला है, इसको रखेंगे सर्किल में। किसी भी पर्सन के ऊपर केवल उसके माता पिता को रखना है और नीचे उसके संतान को। तो देख लीजिए वाई क्या हो जाएगा, वाई संतान हो जाएगा भी का, या लड़का बेटा भी हो सकता है बेटी भी हो सकता है। और एक्स के बारे में कंफर्म है कि एक्स बेटा होगा किसका, भी का, क्योंकि इसका यह भाई है, तो यह दोनों जो है वह किसी एक पर्सन का ही, आ, मतलब किसी एक कपल का ही संतान होगा। आगे वाई की माँ भी है, भी के पति की बहन एम है, भी के पति की बहन, देख लीजिए अब भी का बना दीजिए पति, यह हो गया भी का पति, ठीक है, पति मतलब पुरुष ही होगा, भी के पति, और इसके पति का हो गया यह बहन, भी के पति का बहन कौन है, एम, यहाँ पे हम लिखेंगे एम, भी के पति का बहन एम है। आगे आगे देखिए क्या है, भी का भाई एन है, भी का भाई कौन है, एन है, इसको अलग ही रखिए, भी का भाई एन है, भी के समानांतर रखिएगा लेकिन इसके ऊपर मत रखिएगा क्योंकि इसके ऊपर केवल इसके माता पिता होंगे। तो भी का भाई जो है वह कौन है, एन है, भी का पति यू है, यही तो भी का पति है, यह कौन है, यू, भी का पति यू हो गया। अब हमें क्या बताना है, तब यू की माँ वाई की कौन है, तब यू की माँ यानी यहाँ जो व्यक्ति है वही यू की माँ होगी, यही यू की माँ होगी ना जो यू के ऊपर होगा और महिला होगा। तो यू की माँ बोला है वाई की कौन होगी, तो देखिए वाई की माता यह वाई का पिता, माता माता का पति पिता, यानी वाई के पिता की माता, वाई के पिता की माता जो होगी वही यू की माँ होगी, तो पिता की माता यानी कि दादी माँ, विकल्प ए हमारा सही आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। देखिएगा यह क्वेश्चन आपका वेन डायग्राम से है। बोला है एक विशेष शहर में पाँच हजार व्यक्ति निवेश कर, निवास करते हैं, ठीक है, पाँच हजार व्यक्ति निवास करता है, इनमें बारह सौ व्यक्ति कोई अखबार नहीं पढ़ते। पाँच हजार में से बारह सौ व्यक्ति को हटा लीजिए, यानी अखबार पढ़ने वाले व्यक्तियों का संख्या कितना है, अड़तीस सौ है। पाँच हजार व्यक्ति में से बारह सौ व्यक्ति कोई अखबार नहीं पढ़ता है। आगे देखिए सत्ताईस सौ व्यक्ति जो है वह पढ़ता है इंडियन एक्सप्रेस और अट्ठारह सौ व्यक्ति पढ़ता है द हिंदू। अब एक चीज सिंपल सोचिए कि सत्ताईस सौ व्यक्ति पढ़ता है, सत्ताईस सौ व्यक्ति क्या पढ़ता है यहाँ पे, सत्ताईस सौ व्यक्ति इंडियन एक्सप्रेस और अट्ठारह सौ व्यक्ति पढ़ता है आपका द हिंदू। इस दोनों को जोड़िए तो कितना आया, पैंतालीस सौ। अब एक चीज आप यहाँ पे ध्यान से समझिएगा, अखबार पढ़ने वाले व्यक्तियों का संख्या आया पैंतालीस सौ, जबकि अड़तीस सौ व्यक्ति ही अखबार पढ़ता है। शहर में कुल पाँच हजार व्यक्ति है जिसमें से बारह सौ कोई अखबार नहीं पढ़ता है, तो अखबार पढ़ने वाले व्यक्ति का संख्या अड़तीस सौ। जबकि देखिए यहां से जब हम देखें है ना, इंडियन एक्सप्रेस इतना लोग पढ़ता है, द हिंदू इतना लोग पढ़ता है, जब इसको जोड़े तो पैंतालीस सौ आया, तो इससे कितना ज़्यादा आ गया, इससे सात सौ ज़्यादा आ गया, तो सात सौ ज़्यादा जो आया है वह व्यक्ति कौन होगा? वह ऐसा व्यक्ति होगा जो द हिंदू भी पढ़ता होगा और इंडियन एक्सप्रेस भी पढ़ता होगा। ठीक है, चलिए अब हम बनाते हैं वेन डायग्राम इस तरीके से। हमेशा ऐसे ही वेन डायग्राम बनाइएगा। पहले आप कॉमन डाटा रखिए। कॉमन डाटा कितना हो जाएगा? 700। 700 ऐसे व्यक्ति है जो दोनों अखबार पढ़ेगा, इंडियन एक्सप्रेस भी और द हिंदू भी। ठीक है, द हिंदू भी कॉमन रख दिए। अब देखिए इंडियन एक्सप्रेस पढ़ने वाला का संख्या 2700, मतलब इस वाले वेन डायग्राम में कुल मिला के 2700 होना चाहिए। 700 है पहले से, यानी यहाँ पे कितना रखेंगे हम? 2000। देखिए इस वेन डायग्राम में इंडियन एक्सप्रेस में कितना हो गया? 2700। आगे देखिए इस वेन डायग्राम में द हिंदू वाले में 1800 होना चाहिए, 700 पहले से है, कितना रखेंगे हम? 1100 रखेंगे। अगर हमसे पूछा जाए द हिंदू पढ़ने वाला तो 1800, इंडियन एक्सप्रेस पढ़ने वाला तो 2700, दोनों पढ़ने वाला तो 700, केवल इंडियन एक्सप्रेस 2000, केवल द हिंदू तो 1100 हो जाएगा। ठीक है, क्या पूछा है? कितने व्यक्ति केवल द इंडियन एक्सप्रेस अखबार, द इंडियन एक्सप्रेस, केवल द इंडियन एक्सप्रेस, आंसर क्या हो जाएगा हमारा? इंडियन एक्सप्रेस पढ़ने वाला 2000। विकल्प बी इस क्वेश्चन का आपका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, अड़तीस सौ व्यक्ति ही अखबार पढ़ता है, लेकिन अलग अलग जब जोड़े तो पैंतालीस सौ आ गया। कितना ज़्यादा आया? सात सौ। सात सौ ज़्यादा आने का मतलब है सात सौ ऐसे व्यक्ति होंगे जो दोनों पढ़ते होंगे। जैसे मान लीजिए कि किसी सभा में मात्र दस लोग हैं। अब जब हमने चाय और कॉफ़ी के लिए पूछा तो चाय के लिए पाँच लोगों ने ऑर्डर किया और कॉफ़ी के लिए सात, तो पाँच और सात मिला के कितना हो गया? चाय और कॉफ़ी दोनों का ऑर्डर मिला के बारह हो गया, जबकि व्यक्ति दस ही हैं। तो दो एक्स्ट्रा होने का मतलब क्या है? दो एक्स्ट्रा होने का मतलब है कि दो ऐसे व्यक्ति होंगे जो चाय और कॉफ़ी दोनों का ऑर्डर किया होगा। सेम कॉन्सेप्ट यहाँ पे हम लोग लागू किए। अगला देख लीजिए, इसमें हमें क्या चुनना है? असमान आकृति को चुनना है, विषम आकृति को चुनना है। देखिए इन चारों में से विषम आकृति कौन है? इन चारों में से विषम आकृति आकृति डी है। आकृति डी में देखिए एक ही ज्योमेट्रिकल शेप है, सर्कल सर्कल। यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ कोई और, यहाँ पे कोई और शेप, यहाँ कोई और शेप, यहाँ पे कोई और शेप। आकृति डी जो है वह सेम टाइप के ज्योमेट्रिकल शेप से बना है, सर्किल और सर्किल है। तो आकृति डी हमारा आंसर होगा। और आकृति डी के लिए कौन सा विकल्प है? विकल्प बी, ऑप्शन डी नहीं, विकल्प बी, आकृति डी विकल्प बी। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। यहाँ देखिए दिए गए वर्ण समूह में से संबंधित युग में अनुपस्थित का पता लगाइए। अब इसको गौर से देखिएगा, यहाँ पे आर ए एम ए, ठीक है, आर ए एम ए से क्या बनाया? एम ए आर ए। अब किस तरीके से किया है गौर से देखिएगा। R A M A letter देख के तो सेम लग रहा है, इससे बनाया है M A R A. Okay, चलिए अब यहाँ पे किया क्या गया है कि क्रॉस मेथड यूज किया गया है। आर यहाँ पे, एम यहाँ पे, इसको भी सेम रखा, इसको भी सेम रखा। सेम चीज हम किसके साथ करेंगे? सीता के साथ, एस आई टी ए। देखिए यहाँ पे क्रॉस पैटर्न आप यूज कर लीजिए, टी को यहाँ ले आइए, एस को यहाँ ले आइए, आई को अपने जगह रहने दीजिए, ए को अपने जगह, तो टी आई एस ए विकल्प डी आपका इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए तो यह था आपका आखिरी क्वेश्चन, आज के लिए इतना ही। और हाँ, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, इसके अलावा लाइक और शेयर करते रहिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में फिर से एक नए कॉन्सेप्ट के साथ। थैंक यू, जय हिंद।